जय हिंद, स्वागत है आपका एक और नए धमाकेदार वीडियो में। तो आज हम आपको मैथ्स एग्जाम के लिए त्रिकोणमिति का वो सभी objective प्रश्न कराने वाले हैं जो आपके पेपर में ऑलरेडी छप चुका है। सिर्फ हमारे द्वारा यहाँ पर जितने भी objective प्रश्न बताए गए हैं, अगर आप उतना कर कर चले जाते हैं तो त्रिकोणमिति से आपका एक भी सवाल नहीं छूटने वाला है। आप सभी objective question को बना कर आइएगा। तो चलिए बिना समय को गवाए सभी प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न है कि sec square theta minus one का मान होता है, तो sec square theta minus one का मान होता है टेन स्क्वायर थीटा, क्योंकि हम जानते हैं कि sec square theta minus tan square theta equal to one होता है। तो यहाँ पर क्या किया गया है कि सेक स्क्वायर थीटा ये प्लस इन था इधर आ गया माइनस वन हो गया, और ये माइनस टेन स्क्वायर थीटा उधर चला गया तो प्लस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। तो यही आपसे पूछा गया था कि sec square theta minus one का मान होता है तो वह टेन स्क्वायर थीटा के बराबर होता है। उसके बाद दूसरा प्रश्न है, यहाँ पर हो जाएगा आपका साइन, यहाँ पर साइन जो है छूट गया है, sine pi by four minus cos pi by four का मान होता है, तो पाई का वैल्यू होता है एक सौ अस्सी और चार से भाग दे दीजिए, हो जाएगा आपका चार चौके सोलह, चार पंचे बीस, पैंतालीस बार में कट जाएगा। तो पैंतालीस डिग्री का पूछा गया है वैल्यू कितना होता है, तो यहाँ पर साइन पैंतालीस डिग्री का वैल्यू होता है वन बाई रूट टू और कॉस भी पैंतालीस का वैल्यू होता है वन बाई रूट टू, तो दोनों को जोड़िएगा तो दोनों कट जाएगा, जीरो हो जाएगा आपका राइट आंसर, इसका आंसर बी हो जाएगा जीरो। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है, तीसरा प्रश्न है आपका कि one plus tan square theta का मान है, तो अभी तुरंत आपको बताए थे कि sec square theta minus tan square theta equal to one होता है, तो यहाँ पर पूछा गया है one plus tan square theta, तो यहाँ पर हो जाएगा sec square theta equal to हो जाएगा वन, ये माइनस में तो उधर जाएगा प्लस में, one plus tan square theta, तो one plus tan square theta sec square theta के बराबर है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ए हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि निम्नलिखित में से रूट टू किसके बराबर है, तो देखिए इसमें टेन सिक्सटी डिग्री का सिक्सटी डिग्री का वैल्यू होता है आपका साइन में सिक्सटी डिग्री का रूट थ्री बटा टू होता है और कॉस में वन बाई टू, तो इसका रूट थ्री हो जाता है, ये तो होगा ही नहीं। कॉस पैंतालीस का वन बाई रूट टू होता है, ये तो होगा ही नहीं। फिर साइन तीस का वन बाई टू होता है, ये भी नहीं होगा आपका, ये तीनों वैल्यू नहीं होगा, तो आपका राइट आंसर ये हो जाएगा। कैसे होगा, तो वन है और साइन पैंतालीस का वैल्यू होता है वन बाई रूट टू, तो ये रूट टू ऊपर चला जाएगा तो आपका हो जाएगा रूट टू बटा वन, अर्थात तो रूट टू हो गया आपका राइट आंसर। तो साइन वन बटा साइन पैंतालीस डिग्री का वैल्यू ही रूट टू होता है, और इसे आप चाहे तो इस तरह से भी लिख सकते हैं, वन बटा साइन पैंतालीस को कोसेक पैंतालीस डिग्री, और कोसेक पैंतालीस डिग्री का बराबर मान जानते हैं आप रूट टू होता है, तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर।
उसके बाद नेक्स्ट है आपका कि sec square nine sec square theta minus nine tan square theta बराबर है। तो इसमें देखिए आप पढ़े होंगे यही वाला ऊपर वाला देखिए फार्मूला बहुत बार आ रहा है इसमें कि sec square theta minus tan square theta equal to one. तो इसमें नाइन पहले कॉमन ले लीजिए, तो ये हो जाएगा आपका sec square theta minus minus tan square theta, तो इसमें नाइन होगा और इसका वैल्यू वन है तो नाइन गुना वन हो जाएगा नाइन, तो इसका आंसर आपका बी हो जाएगा नाइन, इसका आंसर बी हो जाएगा। पहले नाइन कॉमन लेना है और sec square theta minus tan square theta equal to one होता है तो नाइन गुने वन वन हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है आपका कि tan tan theta plus cot theta equal to two है तो tan square theta plus cot square theta बराबर क्या होगा। तो इसका सब का स्क्वायर यहाँ पर कर दिया है तो दो का भी स्क्वायर यहाँ पर आप कर दीजिएगा तो ये आपका हो जाएगा चार, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। फिर है सातवां प्रश्न कि A cos theta plus B sine theta बराबर चार तथा A sine theta minus B cos theta बराबर तीन, तो A square plus B square बराबर क्या होगा। तो देखिए यहाँ पर ये पूरा टर्म को आप ए मान लीजिए, उसके बाद ये पूरा टर्म को आपको बी मानना है, बी मान के ए का स्क्वायर कर देना है, इसका स्क्वायर कर दीजिएगा, फिर जाके बी का भी स्क्वायर कर देना है। स्क्वायर कीजिएगा तो टू जो टू ए बी होता है ना दोनों में स्क्वायर कीजिएगा तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर और ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो इसका प्लस में आएगा टू ए बी, जो भी मानिएगा ए और बी के सापेक्ष, तो यहाँ पर इसका आएगा माइनस टू ए बी, तो ये दोनों टर्म कट जाएगा और के बाद बच जाएगा। तो यहाँ पर आप समीकरण बनाकर हल कीजिएगा तो यहाँ उतना आपको करने की आवश्यकता नहीं क्योंकि Objective Question है और आपको इसमें स्मार्ट दिमाग लगाना है। तो इसका चार वैल्यू दिया है, ए का वैल्यू चार है और यहाँ पर पूरा ए माने तो ए बराबर चार, इसको बी माने तो बी बराबर तीन, तो एक ए का स्क्वायर कर दीजिए तो ए का स्क्वायर चार का स्क्वायर प्लस तीन का स्क्वायर तो हो जाएगा सोलह प्लस नौ, सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा आपका। तो इसमें देखिए सिर्फ यही वाला ऑप्शन दिया गया है, चार का स्क्वायर प्लस तीन स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर है। कि है यदि टू थीटा बराबर सिक्सटी डिग्री तो टेन थीटा का वैल्यू क्या होगा। तो थीटा बराबर यहाँ पर निकाल लीजिए, दो उधर से भाग में चला जाएगा तो सिक्सटी बाई टू हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका तीस डिग्री। तो टेन तीस का वैल्यू पूछा गया है, तो टेन तीस का वैल्यू आपको पता है क्या होता है, वन बाई रूट थ्री होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आप ऐसे भी निकाल सकते हैं टेन थर्टी डिग्री का, साइन थर्टी का होता है वन बाई टू और कॉस थर्टी का होता है रूट थ्री बटा टू, टू टू कट जाएगा, वन बाई थ्री आ जाएगा। उसके बाद देखिए थीटा बराबर सिक्सटी डिग्री तब cos square theta plus sine square theta बराबर क्या होगा, थीटा का वैल्यू दोनों में सेम ही होगा तो हम पढ़े हैं cos square theta plus sine square theta equal to one होता है, तो इसका आंसर वन हो जाएगा बी।
फिर है थीटा इक्वल टू तीस डिग्री, तो सेक थीटा का वैल्यू ज्ञात करना है। तो सेक उल्टा होता है कॉस का, कॉस का ही उल्टा सेक होता है, तो कॉस में थर्टी डिग्री का वैल्यू होता है रूट थ्री बटा टू, तो इसका उल्टा हो जाएगा टू बाई रूट थ्री, इसका right answer two by root three, C हो जाएगा इसका right answer. Sec thirty degree का value root three by two, two बटा रूट थ्री हो जाएगा, सॉरी। उसके बाद है कि यदि थीटा बटा टू बराबर पैंतालीस डिग्री तो कॉट थर्टी डिग्री का, सॉरी कॉट थीटा का वैल्यू निकालना है। तो यहाँ से पहले थीटा निकाल लीजिए आप, ये थीटा हो जाएगा, ये दो गुने गुना में चला जाएगा तो पैंतालीस, पैंतालीस दूना हो जाएगा, पैंतालीस गुना दो, थीटा इक्वल टू नब्बे डिग्री। और कॉट नब्बे डिग्री का वैल्यू आपको पता है क्या होता है, कॉट नब्बे डिग्री का वैल्यू वन मतलब जीरो हो जाता है। कैसे जीरो होता है, तो कॉट बराबर लिख सकते हैं कॉस नाइन्टी डिग्री बटा साइन नाइन्टी डिग्री। तो कॉस नाइन्टी डिग्री का वैल्यू होता है आपका जीरो और साइन नाइन्टी का वैल्यू वन, तो वन जीरो में वन से भाग देंगे तो जीरो ही आएगा, इसीलिए इसका राइट आंसर बी हो जाएगा। फिर नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि यदि ए बराबर सिक्सटी डिग्री बी बराबर तीस डिग्री तो साइन ए प्लस बी होगा, तो साइन ए प्लस बी हो जाएगा सिक्सटी प्लस थर्टी हो जाएगा नाइन्टी डिग्री और साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू वन होता है, तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर है बी। फिर नेक्स्ट प्रश्न है कि कॉस थीटा का निम्न निम्नांकित में कौन सा मान सत्य होगा, तो कॉस थीटा बराबर अभी बताए थे cos square theta plus sine square theta equal to one, तो यहाँ पर कर दीजिए कॉस स्क्वायर थीटा हो जाएगा one minus sine square theta, तो यहाँ पर स्क्वायर को हटाएंगे कॉस थीटा सिर्फ रखेंगे तो ये रूट में हो जाएगा one minus sine square theta, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा आपका right answer, one minus sine square theta root के अंतर्गत। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपका चौदह नंबर का आपका फार्मूला क्या कर रहा है कि sine thirty degree plus cos thirty degree का मान निम्नलिखित में कौन सा होगा, तो साइन थर्टी का वैल्यू होता है वन बाय टू और कॉस सिक्सटी डिग्री का वैल्यू भी होता है वन बाय टू, तो जोड़ दीजिए इसे टू हो जाएगा, ऊपर में भी टू हो जाएगा, कट के वन हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा वन। उसके बाद है कि साइन पैंसठ डिग्री और कॉस थर्टी फाइव डिग्री का मान निम्नलिखित में से कौन सा होगा, तो इसका वैल्यू वन ही होगा। कैसे होगा देखिए, इसे आप लिख सकते हैं sine ninety minus thirty five, ninety में अगर थर्टी फाइव घटेगा तो पैंसठ डिग्री हो जाएगा, ठीक है, और ये इसको ज्यों का त्यों रहने दीजिए। और आप पढ़े हैं कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा होता है कॉस थीटा के बराबर, तो यहाँ पर जो थीटा रहेगा वो हो जाएगा कॉस के साथ जुड़ के हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका कॉस पैंतीस डिग्री बटा कॉस पैंतीस डिग्री, तो ये दोनों टर्म कट जाएगा तो आपका वैल्यू वन आ जाएगा।
इसी तरह से आपको इस तरह के प्रश्न रहते हैं तो इसी तरह से आपको बनाना है और आसान आसानी से बन जाएगा। फिर है कि कॉस नाइन्टी माइनस थीटा का मान निम्नलिखित में कौन सा है, तो cos cos ninety minus theta का वैल्यू हो जाता है आपका साइन थीटा। अगर साइन नाइन्टी माइनस थीटा रहेगा तो वह हो जाएगा cos theta, tan ninety minus theta रहेगा तो वह कॉट थीटा हो जाएगा, सेक रहेगा तो कोसेक में बदलेगा, कोसेक रहेगा तो सेक में बदलेगा, ये आपको याद रखना है। तो ये हो जाएगा आपका साइन थीटा। फिर है कि साइन ए में है तो कौन सा कथन सही है इसके लिए, तो ये पहला जो है कथन इसका सही है कि कोण ए के साइन के संक्षिप्त रूप में किया गया है, ये जो है ना आपका ये राइट आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सेक स्क्वायर ए बटा one plus cot square A बराबर होता है, तो ये आपका बराबर जो है ना टेन स्क्वायर ए के बराबर होता है। इसमें हल करके हम दो लोग देख लेते हैं। तो सेक स्क्वायर ए को लिख सकते कॉस का ही उल्टा होता है तो one by cos square A लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे है वन प्लस कॉट को लिख सकते हैं cos square A by sine square A, cos theta बटा साइन थीटा होता है कॉट का फॉर्मूला, तो इस तरह से इसे हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप एलसीएम ले लीजिए तो नीचे हो जाएगा आपका, यहाँ पर होगा वन बटा कॉस स्क्वायर ए, फिर ये बटा में यहाँ पर ही हो जाएगा साइन स्क्वायर ए, ये हो जाएगा आपका कॉस स्क्वायर ए ही रह जाएगा, फिर ये प्लस में आपका हो जाएगा यहाँ पर ही sine square A, sine square A. और देखिए ये साइन स्क्वायर थीटा हो गया, कॉस स्क्वायर थीटा हो गया, ए है थीटा के जगह, तो ये आपका वैल्यू वन हो जाएगा, ऊपर वाला वैल्यू वन हो जाएगा, ये वैल्यू आपका वन हो जाएगा। तो फिर ये जो साइन है वो ऊपर चला जाएगा और कॉस नीचे चला आएगा, तो इस तरह से हो जाएगा साइन स्क्वायर ए बटा कॉस स्क्वायर ए। तो साइन थीटा बटा कॉस थीटा होता है टेन थीटा, तो स्क्वायर है तो टेन स्क्वायर थीटा हो जाएगा आपका right answer, tan square theta is the right answer. तो इसका आंसर डी हो जाएगा टेन स्क्वायर थीटा। फिर साइन ए का मान है तो साइन ए का मान जो है ना सदा एक से कम होता है और या उसके बराबर होता है, जीरो से शुरू होता है एक तक जाता है, तो जीरो से बड़ा भी होगा कम भी, जीरो से बड़ा होगा और एक से कम होगा, अर्थात तो वह एक से कम है, एक से कम भी है और उसके बराबर भी है। साइन का वैल्यू जो है वह एक से कम भी है और उसके बराबर भी है, तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। फिर नेक्स्ट है आपका कि साइन टू ए बराबर टू साइन ए तब सत्य होता है जब ए का ए बराबर हो, जब ए जो है ना जीरो डिग्री के बराबर होगा तभी सत्य होगा, क्योंकि साइन जीरो डिग्री का हो जाएगा, इसमें टू से गुना कीजिएगा ए में तो जीरो हो जाएगा, जैसे साइन दो गुना जीरो डिग्री तो साइन जीरो डिग्री हो जाएगा, इसका वैल्यू आपका जीरो हो जाएगा। फिर टू इंटू यहाँ पर ये साइन जीरो कर दीजिए गुना, तो ये पूरा टर्म ही जीरो हो जाएगा। तो ये दोनों जो है ना बराबर इसी में हो सकता है और उसके बाद इसमें वैल्यू रखिएगा तो आपका बराबर नहीं होगा, इसीलिए इसका राइट आंसर ए हो जाएगा। फिर है टू टेन थर्टी डिग्री बटा one minus tan square thirty degree बराबर है, तो ये टेन सिक्सटी डिग्री के बराबर है, क्योंकि यहाँ पर जो है ना टू टेन थीटा का फार्मूला लगा है, टू टेन थीटा का फार्मूला इसका होता है टू टेन थीटा यहाँ पर ही रुक जाइए थोड़ा सा, यहाँ पर जो है ना टेन टू थीटा का फार्मूला लगा, हम टू टेन थीटा लिख दिए थोड़ा सा, ये जो है ना आपका थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक हो गया। यहाँ पर होगा टेन टू थीटा का फार्मूला होता है टू टेन थीटा बटा one minus tan square theta. तो यहाँ पर देखिए थीटा का वैल्यू तीस डिग्री दिया गया है, तो ये फार्मूला होता है तो टेन टू थीटा, तो टेन टू गुने थीटा का वैल्यू तीस डिग्री है, तो गुना हो जाएगा तो आपका सिक्सटी डिग्री पुर जाएगा। ये फार्मूला याद रखना है सिर्फ। उसका देखिए बताइए कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है, तो सत्य कथन को बताना है, तो इसका जो राइट आंसर भी हो जाएगा कि थीटा में वृद्धि होने के साथ साइन के मान में भी वृद्धि होता है। बाकी बात जो सब कथन है ये गलत कथन है, तो B is the right answer. फिर वही तरह उसी तरह का प्रश्न आ गया, इसमें नाइन कॉमन ले लीजिए, sec square A minus tan square A, अभी बताए हैं आपको sec square A minus tan square A बराबर होता है वन, तो नाइन गुने वन इक्वल टू नाइन हो जाएगा इसका राइट आंसर। फिर है one plus tan theta plus sec theta into one plus cot theta minus cosec theta बराबर है, तो ये जो है ना आपका दो के बराबर है, इसका आप सॉल्यूशन कर सकते हैं। उसके बाद है sec A plus tan A into one minus sine A जो है ना ये किसके बराबर होगा। यहाँ पर जो है हम आपको चौबीस नंबर प्रश्नों का आंसर दो बताइए कैसे हुआ ये बता देते हैं आपको, लेकिन ये थोड़ा सा बड़ा लेंदी हो जाएगा यहाँ पर बनाने में, फिर भी हम आपको बताते हैं प्रोसेस किस तरह से ये बनने वाला है। तो देखिए टेन थीटा लिख सकते हैं, साइन थीटा बटा कॉस थीटा, और ये सेक होता है कॉस का उल्टा, तो वन बाय कॉस लिख सकते हैं। उसके बाद इसको भी लिख सकते हैं cos by cos by sine theta, उसके बाद इसको लिख सकते हैं वन बाई साइन थीटा। तो इस तरह से आपको हल करना है, बता देते हैं यहाँ पर ही। तो इसको इस प्रकार से आप लिख सकते हैं वन प्लस साइन थीटा बटा कॉस थीटा, फिर प्लस हो जाएगा वन बटा कॉस थीटा, फिर इसको लिख दीजिएगा वन, इसको लिखेंगे तो कॉस थीटा बटा साइन थीटा, फिर माइनस में हो जाएगा आपका वन बटा साइन थीटा, कॉस एक थीटा का उल्टा। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे वाला एलसीएम आप ले लीजिए, ये नीचे वाला में आ जाएगा कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा आपका cos theta plus sine theta, ये हो जाएगा प्लस साइन थीटा, और जाके ये वन हो जाएगा आपका प्लस वन, इतना टर्म इसका आएगा। उसके बाद इसको भी हल कीजिएगा तो ये भी आपका आएगा साइन थीटा, यहाँ पर ये वन है तो वन से साइन थीटा ये हो जाएगा प्लस कॉस थीटा, और यहाँ पर माइनस वन आ जाएगा।
माइनस वन आ जाएगा। तो और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस दोनों का आपको गुना करना है, तो इसमें क्या होगा कि यहाँ पर ए प्लस है, ए प्लस यहाँ पर एक फार्मूला लग जाएगा, ये आपको पता है कि A plus B into A minus B बराबर होता है A square plus B square, A square minus B square. तो ये फार्मूला होता है आपका। तो यहाँ पर यही फार्मूला यहाँ पर अप्लाई करना है आपको, क्योंकि यहाँ पर देखिए इसको एक एक टर्म मान लीजिए, इसको आपको एक टर्म मानना है, उसके बाद इसको एक टर्म मानना है, तो A plus B into A minus B हो जाएगा, तो A square plus B square. तो एक एक आपका कट जाएगा हल करने के पश्चात, उसके बाद sine square theta plus cos square theta आएगा ऊपर में, तो ऊपर में साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा आएगा, तो उसका वैल्यू वन होता है। फिर टू इंटू में आपको लिख देना है वन आएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर इस कॉस से साइन में गुना करना है, तो फिर जो है ना आपका टर्म जो है ना ऊपर वाला कट जाएगा, और जब कटेगा तो आपका जो है ना टू आ जाएगा ऊपर में, ये ये वाला टर्म जो है ना ऊपर आ जाएगा, आप हल करते हैं तो पूरा, इसीलिए इसका आंसर दो होगा। उसके बाद है आपका कि sec A plus tan A into one minus sine A बराबर है, तो इसे भी आप सॉल्व कर सकते हैं, इसे लिख सकते हैं one by one by cos A plus ये हो जाएगा sine A by cos A into का हो जाएगा ये भी वन माइनस साइन ए, इसको ऐसा ही रहने दीजिए। तो इसमें भी आप कॉस ए कॉमन ले लीजिए एलसीएम, उसके बाद इसका हो जाएगा वन प्लस साइन ए और ये हो जाएगा वन माइनस साइन ए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ए प्लस बी इंटू का ए माइनस बी का फार्मूला यहाँ लग रहा है, तो ये हो जाएगा A square minus B square. तो यहाँ पर वो फार्मूला आपको लगा देना है, तो यहाँ पर लगा सकते हैं आप लोग, जगह नहीं है तो फिर भी बता देते हैं। यहाँ पर आपको क्या करना है, वन माइनस जो है ना हो जाएगा आपका वन का स्क्वायर माइनस साइन का स्क्वायर, साइन स्क्वायर ए बटा कॉस ए, ठीक है, इतना हो जाएगा। फिर आप पढ़े हैं कि cos square theta minus sine square plus sine square theta equal to one होता है, तो यहाँ पर ही कॉस स्क्वायर थीटा बराबर निकाल सकते हैं आप लोग one minus sine square theta. तो वही बात यहाँ पर हो गया है, यहाँ पर हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर ए बटा कॉस ए, तो एक कॉस से कॉस खत्म हो जाएगा, आपका कॉस ए राइट आंसर हो जाएगा। कॉस ए जो है ना, कहाँ पर कॉस ए, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। उसके बाद छब्बीस नंबर का प्रश्न है कि one plus tan square A बटा one plus cot square A बराबर होगा, तो ये टेन स्क्वायर ए के बराबर होता है। कैसे, तो आप इसे हल करके देख सकते हैं, वन प्लस इसे लिख सकते हैं साइन स्क्वायर ए बटा कॉस स्क्वायर ए, उसके बाद वन प्लस कॉट स्क्वायर को लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर ए बटा साइन स्क्वायर ए। इसका एलसीएम यहाँ पर कीजिएगा, इसका भी कीजिएगा, तो ये कॉस आएगा नीचे में, इसका भी साइन आएगा नीचे में, और ये हो जाएगा आपका cos square plus sine square A, तो वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा। तो ये टर्म आपका यहाँ पर ये इस तरह से आ जाएगा, one plus cos square A बटा वन बटा यहाँ पर वन बटा ये हो जाएगा वन बटा साइन स्क्वायर ए, तो ये ऊपर चल जाएगा साइन और कॉस नीचे आ जाएगा तो वो टेन स्क्वायर ए में बदल जाएगा। तो इस तरह से आपको हल करना है। इसके बाद नेक्स्ट आपका कि अगर साइन बी बराबर साइन क्यू हो तो जो है ना दोनों एंगल बराबर होगा। ये साइन बी और साइन क्यू तभी बराबर सकता है जब दोनों का एंगल समान होगा। फिर one minus sine square theta किसके बराबर होगा, तो कॉस स्क्वायर थीटा अभी तुरंत बताए हैं, cos square theta plus sine square theta equal to होता है वन। तो साइन को उधर भेज दिया गया तो माइनस में, तो वो हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा के बराबर। फिर है साइन थीटा किसके बराबर होगा, तो साइन थीटा पूछा गया है, तो आपको वन माइनस हो जाता है कॉस स्क्वायर थीटा और साइन थीटा है तो इसका रूट कर दीजिए, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा C, one minus cos square theta. उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका तीस नंबर का सवाल है कि टेन स्क्वायर थीटा निम्नलिखित में किसके बराबर है, तो इसके बराबर तो होगा ही नहीं, इसके बराबर भी नहीं होगा, ये तो कॉट स्क्वायर थीटा के बराबर हो जाएगा, ये भी नहीं होगा, ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। कैसे होगा, तो ये अभी तुरंत ऊपर में बताए हैं कि sec square theta minus tan square theta equal to होता है आपका वन। तो यहाँ पर क्या किया गया है, इस माइनस थीटा को उधर कर दिया गया है। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर माइनस वन होना चाहिए, इसे अगर हम इधर कर देंगे तो ये माइनस में होना चाहिए, या इस ऑप्शन को हम लोग देखते हैं तो सॉल्यूशन करने के पश्चात पता चल जाएगा। तो ये तो ऑप्शन होगा ही नहीं, अगर ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पर माइनस होगा तभी होगा, लेकिन प्लस है तो ये तभी ऑप्शन नहीं होगा आपका, तब ऊपर वाला सॉल्व करना पड़ेगा। तो बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। कैसे, तो वन माइनस हो जाएगा इसे कॉस स्क्वायर थीटा बटा one minus sine square theta, तो इसे हम लोग टेन स्क्वायर थीटा के रूप में लिख सकते हैं। यही जो है ना आपका राइट आंसर हो जाएगा, नहीं तो अगर यहाँ पर अगर माइनस कर देते हैं तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। और इसका आप सॉल्यूशन कीजिएगा तो आपको जो है ना ऊपर वाला आ जाएगा टर्म। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि निम्नलिखित में किनके मान जो है ना दो बटा रूट थ्री है, तो किनका मान होता है दो बटा रूट थ्री, तो इसका नहीं होगा, इसका भी नहीं होगा, जो है ना सेक थर्टी डिग्री का वैल्यू, तो कॉस थर्टी का होता है रूट थ्री बटा टू, तो इसका हो जाएगा टू बटा रूट थ्री, तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर। बत्तीस नंबर का नेक्स्ट प्रश्न है कि निम्नलिखित में किनके मान वन बाय रूट थ्री के बराबर होता है, तो वन बाय रूट थ्री के बराबर होता है टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू। कैसे, तो टेन को हम लिख सकते हैं साइन थर्टी बटा कॉस थर्टी, तो टेन थर्टी का वैल्यू होता है वन बाय टू और इसका होता है रूट थ्री बटा टू, तो टू टू कट जाएगा, वन बाय रूट थ्री हो जाएगा आपका राइट आंसर, तो इसका हो जाएगा सी। उसके बाद है नेक्स्ट की इनमें से किसका मान रूट टू के बराबर होता है, तो रूट टू के बराबर हो जाएगा आपका कोसेक पैंतालीस डिग्री और सेक पैंतालीस डिग्री, दोनों का मान होता है रूट टू के बराबर, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। फिर निम्नलिखित में किनका मान जो है ना कॉस फोर्टी फाइव डिग्री के बराबर होगा, तो कॉस फोर्टी फाइव डिग्री और साइन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू दोनों का बराबर होता है वन बाय रूट टू।
फिर निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है? तो साइन फोर्टी फाइव डिग्री ये इसके बराबर था, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका प्रश्न है कि साइन नाइन्टी माइनस थीटा का मान निम्नलिखित में से कौन सा होता है? तो कॉस थीटा होता है। तो इस तरह से इतना ही प्रश्न रहने दीजिए, आपका जो पैंतीस छत्तीस प्रश्न करा चुके हैं, इससे ही आपके बोर्ड एग्जाम में लड़ने वाला है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।